हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NOWLEDGE...TOP चैनल में। दोस्तों आज हम indian army का original paper डिस्कस करने वाले हैं जो आपका two S T C Panaji Goa में पूछा गया है। और दोस्तों ये पूरे जेन्युइन क्वेश्चन है, original question paper है पूरा, मैंने यहाँ पे टाइप करके लिखा हुआ है। तो आप, आप अपना स्कोर मुझे ज़रूर बताइएगा और देख लीजिएगा किस प्रकार के क्वेश्चन indian army में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोनों दोस्तों बिना लेट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? 4 सितंबर, 30 जनवरी, 2 अक्टूबर या 15 जुलाई। तो आपको याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो आप इसे जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो स्विट्जरलैंड, न्यूयॉर्क, पेरिस या जिनेवा। तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है ये न्यूयॉर्क में स्थित है। Answer B is the right answer. दोस्तों ये बिल्कुल original question paper है और जि-, जिन भी भाइयों ने गोवा में जो पेपर आया होगा और वो दिया होगा तो उन्हें पता होगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनाया गया था? तो फतेहपुर सीकरी जो है ये किसके द्वारा बनाया गया था? हुमायूं, मोहम्मद गौरी, अकबर या शेरशाह सूरी। तो answer C is the right answer. Fatehpur जो सीकरी है दोस्तों ये आपका अकबर द्वारा बनाया गया था। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है दोस्तों कि जो फतेहपुर सीकरी में जो इबादत खाना है वो किसके द्वारा बनाया गया था? तो फतेहपुर सीकरी में जो इबादत खाना है वो भी अकबर द्वारा ही बनाया गया था। तो आप इस क्वेश्चन को भी याद रखें इसी के साथ। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये क्वेश्चन indian army पूछती ही पूछती है आ, कि पानीपत का प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध और तृतीय युद्ध, आप इसे जरूर याद रखें, इन तीनों युद्धों को याद कर लें। तो यहाँ पे पूछा गया है कि पानीपत का तृतीय युद्ध 1761, 1526, 1500, 1556। तो पानीपत का जो द्वितीय, अ, तृतीय युद्ध हुआ था ये 1761 में हुआ था। आप इसे याद रखें, इन क्वेश्चनों को आप जरूर याद कर लें। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है? तो लेडी विद द लैंप के नाम से किसे जाना जाता है? Annie Besant, Sarojini Naidu, आ, Florence Nightingale या इनमें से कोई नहीं। तो answer C is the right answer, Florence Nightingale इसका सही आंसर होगा। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नकद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? तो भारतीय नकद मुद्रा के नोट नासिक, मुंबई, नई दिल्ली या नागपुर। तो भारतीय नकद मुद्रा के नोट आपके नासिक में छपते हैं। Answer A is the right answer. तो आप इसे भी याद रखें। अगला क्वेश्चन है, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है? तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है? भूटान, चीन, तिब्बत या इनमें से कोई नहीं। तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड जो है आपका तिब्बत को कहा जाता है। तो answer C is the right answer. Roof of the world जो है ये तिब्बत को कहा जाता है, आप इसे भी याद रखें। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक है? नर्मदा, गोदावरी, महानदी या सोन? तो आपको याद रखना है अमरकंटक से जो है ये नर्मदा नदी का उद्गम है। तो answer A is the right answer. आप लोग इस क्वेश्चन को भी याद रखें, नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत के अटॉर्नी, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश? तो इसका सही आंसर है आंसर बी, राष्ट्रपति जो है ये भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करते हैं। अगला question, my experiment with truth के लेखक कौन है? तो माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ के लेखक जो हैं ये महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरोजिनी नायडू या तारा अली बेग। तो इसका सही आंसर होगा महात्मा गांधी। तो answer A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में लोकसभा के चुनाव कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं? तो चार, छः, पाँच और दस। तो ये तो आसान क्वेश्चन है। भारत में जो लोकसभा के चुनाव होते हैं ये विगत पाँच वर्षों में कराए जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्तों? Answer A is the right answer, Pele को जो है ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? विधान परिषद, राज्यसभा, लोकसभा या विधानसभा? तो भारतीय संसद जो होती है उसके ऊपरी सदन को राज्यसभा कहा जाता है। तो answer B is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, ज्यो-, ज्योतिबा फूले या राजा राम मोहन रॉय? तो इसका answer, answer C is the right answer, Raja Ram Mohan Roy द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों एंटर करते हैं जीके के आखिरी प्रश्न पे, और आखिरी प्रश्न है, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? दोस्तों मुझे पता है काफ़ी लोग नई दिल्ली करेंगे, लेकिन आपको नई दिल्ली नहीं करना है। गेटवे ऑफ इंडिया जो है ये मुंबई में स्थित है, तो मुंबई में स्थित है। और जो अगर आपसे पूछे कि जो है, आ, अगर आपसे यह पूछे कि यह पूछे कि इंडिया गेट कहाँ है, तब आपको दिल्ली करना है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, साइंस का पोर्शन आ चुका है तो साइंस का पोर्शन अगला है कि मनुष्य के शरीर में रक्त की कितने प्रतिशत मात्रा होती है? तो मनुष्य के शरीर में रक्त की कितनी प्रतिशत मात्रा होती है? तो मनुष्य के शरीर में रक्त की कितनी प्रतिशत मात्रा होती है? सात प्रतिशत मात्रा होती है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है एलपीजी सिलेंडर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एलपीजी सिलेंडर में किन गैसों का मिश्रण पाया जाता है? मीथेन तथा ब्यूटेन, एथेन तथा प्रोपेन, प्रोपेन तथा ब्यूटेन या इनमें से कोई नहीं। तो answer C is the right answer, propane तथा ब्यूटेन इसका सही आंसर हो जाएगा। तो answer C is the right answer. तो अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? ये भी दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक हॉर्स पावर जो है ये 746 वाट के बराबर होता है। तो answer B is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक किसमें होता है? कौन से प्रकाश में होता है? लाल प्रकाश, नीले प्रकाश, श्वेत प्रकाश या हरे प्रकाश? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लाल प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है। तो आपको ये याद रखना है। अगला है, मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग कौन सा होता है? फेफड़ा, त्वचा, हृदय या किडनी? तो answer A is the right answer, फेफड़ा दोस्तों जो है ये मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग होता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? तो पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? डेंगू, मलेरिया, रेबीज या हैजा? तो पागल कुत्ते के काटने से दोस्तों रेबीज की बीमारी होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, पाचन के पश्चात प्रोटीन किसमें परिवर्तित हो जाता है? फोटोज, ग्लूकोज, वसा या एमिनो एसिड? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एमिनो एसिड। तो पाचन के पश्चात जो है प्रोटीन ये एमिनो एसिड में परिवर्तित हो जाता है। अगला क्वेश्चन, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? उत्तक, कोशिका, कोशिकांग या अंग? तो दोस्तों जीवन की मूलभूत इकाई जो होती है वो एक कोशिका होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, टाइफाइड किसके कारण होता है? वायरस, बैक्टीरिया, विषाणु या प्रोटोजोआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो है, इसका राइट आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया द्वारा टाइफाइड की बीमारी होती है। Answer B is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लोहे को जंग लगने की प्रक्रिया कहलाती है अवकरण, अवशोषण, ऑक्सीकरण या यशद लेपन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑक्सीकरण। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑक्सीकरण। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो लोहे को जंग लगने की जो प्रक्रिया है यह आपका ऑक्सीकरण कहलाती है। तो answer C is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, मछली किसके द्वारा सांस लेती है? तो मछली दोस्तों जो है अपने गलफड़े द्वारा सांस लेती है। तो answer A is the right answer. अगला है, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? तो आवृत्ति का मात्रक जो होता है ये हर्ट्ज होता है दोस्तों। आवृत्ति का मात्रक ये हर्ट्ज होता है, यानी answer A is the right answer. आवृत्ति का मात्रक आपका हर्ट्ज होता है। अच्छा दोस्तों, अगला क्वेश्चन, मनुष्य के रक्त का रंग लाल किस कारण होता है? हैप्टोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, इम्यूनोग्लोबिन या मायोग्लोबिन? तो मनुष्य के रक्त का जो रंग होता है वो लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है। Answer B is the right answer. चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक अचुंबकीय धातु है? टिन, लोहा, निकिल या लोहा। तो दोस्तों माफ़ करना, इसको आप जो कर दीजिए, इनमें से कोई नहीं कर दीजिए, इनमें से कोई नहीं, ये कर दीजिए। तो इसका वैसे भी राइट आंसर आंसर ए हो जाएगा। निम्नलिखित जो है अचुंबकीय धातु कौन है? टिन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। और बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें होता है कम दाब, कम ताप, कम घनत्व या उच्च दाब। तो आपका इसको आंसर चुनना है। आ, इसका आंसर कम दाब, कम ताप, कम घनत्व या उच्च दाब। तो इसका आंसर हो जाएगा कम घनत्व। तो answer C is the right answer. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कम घनत्व के कारण जो है बादल वातावरण में तैरते हैं। अच्छा, तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर।